जब से पार्लियामेंट का विंटर सेशन शुरू हुआ है तब से कोई ना कोई ऐसी न्यूज आती है जो लोगों को चौंका देती है। कभी सिक्योरिटी ब्रीच, कभी किसी एमपी को एक्सपेल करना, मामला रुकने का नाम नहीं ले रहा है। और आए दिन भी पार्लियामेंट सेशन में हमें कुछ ऐसा देखने को मिला है जहां union home minister Amit Shah ने तीन क्रिमिनल बिल्स पेश किए हैं और लोकसभा ने इन्हें पास भी कर दिया है। वहीं गुरुवार को जाकर राज्यसभा ने भी इन बिल्स को हरी झंडी दिखा दी है। इन सब के बावजूद ये तो पार्लियामेंट का केवल एक हाईलाइट है। इस वीडियो में हम ये तो देखेंगे ही कि union home minister Amit Shah ने बिल पेश करते वक्त क्या बोला है, इस बिल में क्या चेंजेस है और अपोजिशन का क्या रिएक्शन है। पर इसके अलावा आए दिन पार्लियामेंट में ऐसा क्या हुआ है जिससे PM MOdi और राज्यसभा चेयरपर्सन और वाइस प्रेसिडेंट जगदीप धनखड़ बहुत ही हताश दिखे हैं, इसकी भी चर्चा हम करेंगे। मामले की शुरुआत होती है पार्लियामेंट के 143 मेंबर्स को सस्पेंड करने से, जिसमें कि 97 लोकसभा से बिलोंग करते हैं और वही 46 राज्यसभा से। जी हाँ, आपने सही सुना और आप तो सुनकर चौंक जाएंगे कि बिल से ज्यादा तो ये सस्पेंशन सी न्यूज में बने हुए हैं। पार्लियामेंट के डेली सेशन के दौरान कोई ना कोई सस्पेंड हुआ है और आप सुनकर हैरान रह जाएंगे कि पिछले दो दिनों में तो 82 एमपीज को सस्पेंड कर दिया गया है। आपको बता दें कि India का ये अब तक का हाईएस्ट नंबर ऑफ सस्पेंशन रहा है। और सबसे शॉकिंग बात ये है कि जहां एमपीज को दो या तीन दिन के लिए सस्पेंड किया जाता है, वहीं इस पार्लियामेंट सेशन में लोगों को पूरे सेशन के लिए सस्पेंड किया जा रहा है। जी हाँ, आपने सही सुना। कांग्रेस प्रेसिडेंट मल्लिकार्जुन खड़गे ने PM MOdi पर निशाना साधते हुए सस्पेंशन को उनकी बुलडोजर टेक्निक कही है, जिसे वे सारे अपोजिशन एमपीज को रिमूव कर दे ताकि कोई भी बिल आराम से पार्लियामेंट में पास हो सके। और हमने ये तो देखा ही कि यूनियन ने अपनी तीनों क्रिमिनल बिल्स को इसलिए भी इतने आराम से पास कर दिया है क्योंकि अपोजिशन की तरफ से कोई डिसेंट ही नहीं थी। और होगी भी कैसे जब अपोजिशन के कई नेता ही सस्पेंडेड थे। वहीं कांग्रेस लीडर शशि थरूर ने भी खड़गे के व्यू से अग्री किया और कहा, this government acts as if they don't have any responsibility to make the parliament work. They have no responsibility to accommodate the opposition. They just want it's my way और द हाईवे। इतने एमपीज ने सस्पेंड होने पर पार्लियामेंट प्रीमाइसेस के अंदर यूनियन के खिलाफ नारेबाजी शुरू कर दिया और इसी प्रोटेस्ट में ट्यूसडे को सस्पेंडेड टीएमसी एमपी कल्याण बनर्जी ने कुछ ऐसा कर दिया था जो लोगों के लिए बहुत ही शॉकिंग था। उन्होंने वीपी धनखड़ की नकल करने की कोशिश की थी और उनका मजाक बना रहे थे और तो और उनके इस मिमिक्री को कांग्रेस लीडर राहुल गांधी रिकॉर्ड करते हुए पाए गए थे। हालांकि इस वीडियो के वायरल होते ही PM MOdi ने वीपी जगदीप धनखड़ को कॉल करके अपना दुख व्यक्त किया और इसी के बारे में वीपी जगदीप धनखड़ ने वेडनेसडे के सेशन में लोगों को बताया था। Dhankhar stated, he PM told me that he has been at the receiving end of such insults for 20 years and counting, but the fact that it could happen to a constitutional office like the President of India and that too in the parliament was unfortunate. इन सब के बावजूद भी वाइस प्रेसिडेंट जगदीप धनखड़ ने कहा है कि वे इन सब से अफेक्ट नहीं होने वाले हैं और अपना काम ढंग से करेंगे।
Union Home Minister Amit Shah ने सेशन को एड्रेस करते हुए इन न्यू क्रिमिनल बिल्स को पेश किया and stated, It is a matter of pride and seriousness that I am here with three bills instead of Indian Penal Code, which was intended to punish, not deliver justice. Bharatiya Nyaya Sanhita will come into effect instead of crpc. Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita will come into effect. अपनी स्पीच को आगे बढ़ाते हुए अमित शाह ने कहा कि modi सरकार ने ही अपने सारे वादे पूरे किए हैं, अब वो चाहे राम मंदिर को बनवाने का हो या विमेन को रिजर्वेशन दिलाने का। He said, We said that in Ayodhya we will make Ram Mandir as soon as possible and on January 22, Lord Ram's idol will be installed there. This is PM Modi's government which delivers what they say. We said that we would give 33% reservation to women in the parliament and assemblies. Session में उठे डिबेट्स में अमित शाह ने कांग्रेस पर निशाना साधते हुए कहा, This bill punishes mob lynching with death penalty. Congress leader P Chidambaram kept asking me what about mob lynching. He does not understand BJP and our mentality. Why did you not penalize mob lynching during your rule? If one's mind is Indian, you will understand the laws. If it is Italian, you won't. जैसा कि आपको ध्यान होगा, ये बिल लेकर यूनियन इस साल के मानसून सेशन में ही पेश हुई थी और इसके बाद इन बिल्स को होम अफेयर्स के एक स्टैंडिंग कमेटी को जांच के लिए भेजा था, जिसके हेड बीजेपी एमपी बृजलाल थे। इस कमेटी के रिपोर्ट के बाद जाकर इन बिल्स में चेंजेस लाए गए हैं और उसके बाद इसे वापस से दिसंबर 12 को पार्लियामेंट में री इंट्रोड्यूस किया गया है। जहां कुछ चेंजेस ऐड किए गए हैं, वहीं कुछ को रहने दिया गया है। अमित शाह ने कहा है कि उन्होंने बिल्स में टेररिज्म को अच्छे से एक्सप्लेन किया है so that no one can take advantage of its lack. Sedition की बात करने पर अमित शाह ने कहा कि उन्होंने इस टर्म और क्राइम को कम्प्लीटली अबॉलिश कर दिया है जो कि ब्रिटिशर्स द्वारा पेश किया गया था और सेडिशन की जगह ट्रीजन अडॉप्ट किया है। तो बात ऐसी है कि यूनियन गवर्नमेंट ने उन लॉज को स्ट्रिक्ट कर दिया है जो कि गवर्नमेंट और देश के खिलाफ आवाज उठाने वाले लोगों को नहीं बख्शेगी and stated, if anyone works against the country, he or she must not be spared and must be given the strictest punishment. इस नए बिल्स में one of the new change ये है कि ट्रायल कंडक्ट और जजमेंट सुनाने की टाइमलाइन फिक्स की गई है। The new Nagarik Suraksha Sanhita prescribes a timeline of 30 to 45 days for pronouncing a verdict in a criminal trial. इससे एक मेजर चेंज ये आएगा कि अब ट्रायल्स जल्दी खत्म हो सकेंगे और पेंडेंसी कम होगी, जिससे केसेस और ज्यादा डिले नहीं हो पाएंगे। इसमें पॉइंट ऐड करते हुए उन्होंने कहा, there was no time limit for plea bargaining earlier. Now, if one accepts their crime within 30 days of the crime, then the punishment would be less. There was no provision to present documents during trial. We have made it compulsory to produce all documents within 30 days. No delays will be made in that. और तो और, Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita has also prescribed a timeline for discharging persons accused in a case if the complainant fails to appear in court. इसी के साथ ही the rape of a girl under 18 years of age would automatically attract POCSO equivalent provisions under the new laws. Death due to accident और ड्यू डिलिजेंस की बात करने पर अमित शाह ने कहा, if the person runs over someone with a car by accident, if the driver takes the victim to the hospital, they will face lighter punishment, but a hit and run case will get higher punishment.
नेग्लिजेंस के मामले में अमित शाह ने ये भी कहा है कि वे फ्यूचर में ऐसा प्रोविजन लाएंगे जो डॉक्टर्स को मेडिकल नेग्लिजेंस से बचाएगा, जिसे अभी मर्डर के समान ट्रीट किया जाता है। हालांकि कुछ ड्रॉबैक्स जो इस न्यू बिल्स के पाए गए हैं वो ये है कि पहले crpc पुलिस कस्टडी में लोगों को 15 दिनों से ज्यादा रखने को नहीं कहता था, पर वही न्यू बिल्स में ये टाइम एक्सटेंड हो सकती है। हालांकि इस पॉइंट पर अमित शाह ने कहा है कि पुलिस की अकाउंटेबिलिटी भी बढ़ा दी गई है and said Details about arrested individuals must now be recorded at every police station and a designated police officer will be responsible for maintaining these records. और तो और यूनियन ने अडल्ट्री और आर्टिकल 377 के जेंडर न्यूट्रल टर्म के रिकमेंडेशन को नहीं अपनाकर उन दोनों सेक्शन को वापस से ही ज्यों का त्यों उठा लिया है। Thus this leaves men and transgender persons with no legal remedy against sexual offences. भले इस सेक्शन में उन्होंने जेंडर न्यूट्रल टर्म्स ना ऐड किए हो, उन्होंने ट्रैफिकिंग में जेंडर न्यूट्रल टर्म ऐड किया है। इसी के साथ अमित शाह ने ये भी ऐड करते हुए बताया, in cases punishable with punishment ranging from 3 to 7 years, the preliminary investigation will have to be completed within 14 days. That means an FIR will have to be filed within a maximum of 14 days or 3 days in cases of shorter punishment. अगर इन सारे चेंजेस पर ध्यान दिया जाए तो ये एक स्पीडी प्रोसेस की ओर इशारा करती है, जिससे शायद आए दिनों जुडिशरी में मिले डिले कम हो सकेंगे। इन बिल्स को पेश करके अमित शाह ने ये भी कहा था कि लोग हमेशा इन मामलों में सेंटर पर इल्जाम लगाती थी, जिसमें पुलिस और जुडिशरी शामिल थी, पर इस बिल के आने के बाद से ऐसा कुछ नहीं होगा। पार्लियामेंट के इन तीनों बिल्स को पास करने के बाद लोग अब बैठ के इन बिल्स को एनालाइज कर रहे हैं कि इनके क्या प्रोविजंस अच्छे हैं और क्या खराब। और वहीं India टुडे को एक इंटरव्यू देते वक्त फॉर्मर एएसजी अमन लेखी और एडवोकेट कॉलिन गोंजाल्विस ने भी कुछ ऐसा ही किया है। कॉलिन गोंजाल्विस ने इस बिल को क्रिटिसाइज करते हुए कहा, gay sex which is voluntary, non coercive is not a crime and now again they sneak in the same old section that on gay sex because they can't get over the fact that the Supreme Court declared that section unconstitutional. उन्होंने ये भी कहा कि अगर ब्रिटिश के लॉज बहुत ही खतरनाक थे तो ये लॉज तो उससे भी ज्यादा है जिसने पुलिस को इतने पावर सौंपे हुए हैं। जहां एडवोकेट गोंजाल्विस ने इन बिल्स को क्रिटिसाइज किया है, वहीं फॉर्मर एएसजी अमन लेखी ने इन बिल्स में पॉजिटिव पॉइंट्स भी हाईलाइट किए हैं and stated, particularly in the aspect of the punishment and dealing with those private offences is concerned, there are certain changes which are positive. एक मेन पॉइंट जो पार्लियामेंट सेशन के दौरान बिल से ज्यादा हाईलाइट हो रहा है वो है इतने सारे एमपीज के सस्पेंशन का। और इस पॉइंट पर कांग्रेस लीडर राहुल गांधी ने यूनियन पर निशाना भी साधा है कि क्यों आए दिन इन सस्पेंशन पे पार्लियामेंट में बात नहीं हो रही है। आपको बता दें कि इतने एमपीज को इसलिए सस्पेंड किया गया था क्योंकि उन्होंने पार्लियामेंट सेशन को डिसरप्ट किया था, पर एमपीज ने यूनियन से बस कुछ दिनों पहले हुए सिक्योरिटी ब्रीच पर सवाल उठाए थे, जिसका जवाब यूनियन ने अभी तक नहीं दिया है। अब देखना ये होगा कि आए दिनों में और कौन से बिल्स यूनियन पार्लियामेंट में पेश करती है और क्या ये सस्पेंशन का मामला अभी खत्म होगा या नहीं। इस न्यूज से जुड़े रहने के लिए कीप फॉलोइंग LawChakra.